नमामि सद्गुरुं शांतम सच्चिदानंद विग्रहम पूर्ण ब्रह्म परानंदम ईशम आलंदी वल्लभम। प्रिय शिक्षार्थियों, राष्ट्रीय मुक्त विद्यालयी शिक्षा संस्थानम NIOS के स्टूडियो में आपका पुनः हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत। मैं doctor Chandan Kumar Mishra, assistant professor, वेद विभाग, श्री जगन्नाथ संस्कृत विश्वविद्यालय, पुरी, उड़ीसा से आपके मध्य उच्चतर माध्यमिक कक्षा के वेदाध्ययनम पाठ्यक्रम के अंतर्गत द्वाविंशतितम पाठ, बाईसवें पाठ जो पर्जन्य सूक्त है, उसके अध्ययन के लिए उपस्थित हूँ। इस सूक्त में अस्मिन् पाठे पर्जन्य सूक्तम मनुमत्स्य कथा च पाठ्यत्वेन वर्तते। बाईसवें पाठ में पर्जन्य सूक्त और मनुमत्स्य कथा, इन दो कथाओं का, इन दो पाठों का चर्चा है। पूर्वार्ध में पर्जन्य सूक्त है और उत्तरार्ध में मनुमत्स्य कथा बताया गया है। वर्तमान के पाठ में हम पर्जन्य सूक्त का पाठ करेंगे, पर्जन्य सूक्त को पढ़ेंगे। देववाणी वेदवाणी च संस्कृतम। संस्कृत भाषायाम अति प्राचीनं साहित्यं लभ्यते तद्धि वेदः। संस्कृत देववाणी और वेदवाणी है, जैसा कि महर्षि दंडी ने अपने ग्रंथ में लिखा, संस्कृतम ही दैवी वाक अन्वाख्याता महर्षि भी, संस्कृतम नाम दैवी वाक अन्वाख्याता महर्षि भी, ऐसा महर्षि दंडी का प्रमाण है। संस्कृत देवताओं की वाणी है, महर्षियों ने उसको अग्रसर किया और संस्कृत भाषा में अत्यंत प्राचीन साहित्य उपलब्ध होते हैं। वे प्राचीन साहित्य ही वेद हैं। भारत भूमौ धर्मः अध्यात्मंच वेदादेव ज्ञायते। यह भारत भूमि जो देवभूमि कही जाती, ऐसे भारतीय संस्कृति में धर्म और अध्यात्म वेदों से ही ग्रहण किया जाता, वेदों से ही जाना जाता। अर्थात कर्तव्य अकर्तव्य, क्या करना क्या नहीं करना चाहिए, क्या समाज में कैसा व्यवहार होना चाहिए और धर्म क्या है अधर्म क्या है, इसका मूल प्रमाण वेदों से ही प्राप्त होते हैं। वेदो ही धर्म निरूपणे स्वतंत्र स्वतंत्र भावेन प्रमाणम। धर्म को बतलाने में वेद स्वयं प्रमाण है। वेद प्रमाण के अतिरिक्त धर्म के प्रतिपादन में और किसी प्रमाण की आवश्यकता नहीं होती। जैसा मनुस्मृति में मनु आचार्य मनु ने लिखा, वेदोखिलो धर्म मूलम। चत्वारो ही वेदाः भारतीय संस्कृतेः आधारत्वेन राजन्ते। चार वेद ऋग यजुस्साम अथर्व के नाम से भारतीय संस्कृति के आधार के रूप में प्रतिष्ठित हैं।
चारों ही वेदों में ऋग्वेद ऐसा है कि ऋग्वेद में अग्न्याय देवताओं की स्तुति विद्यमान है। स्तुति प्रधानो ही ऋग्वेदः ऐसा। तथैव पर्जन्य देवस्यापि स्तुति ऋग्वेदे वर्तते। अन्य देवताओं की स्तुति के समान ही पर्जन्य देव की स्तुति भी ऋग्वेद में प्राप्त होती है। ऋग्वेदीयमिदं पंचम मंडले विद्यमानं त्र्यशीतितमं सूक्तम। यह ऋग्वेद के पाँचवें मंडल में तिरासीवां सूक्त है। ऋग्वेद के पंचम मंडल के त्र्यशीतितम सूक्त यह पर्जन्य सूक्त है। इस सूक्त के देवता स्वयं पर्जन्य हैं, अत्रि ऋषि हैं और प्रथम, पंचम, षष्ठ, सप्तम, अष्टम और दसम मंत्रों के, दसम मंत्रों के छंद त्रिष्टुप हैं। द्वितीय, तृतीय और चतुर्थ मंत्रों का छंद जगती है, नवम मंत्र का अनुष्टुप छंद है। इस पाठ के उद्देश्य निम्नवत हैं। इस पाठ को पढ़ करके आप मंत्रों का मूल संहिता पाठ और पद पाठ और पाठों का अन्वय जान सकेंगे। मंत्रों की व्याख्या आप करने में समर्थ हो सकेंगे। मंत्राणाम सरलार्थम ज्ञास्यति। भवान, आप जो है मंत्रों के सरलार्थ को जान सकेंगे। सूक्त के अर्थों को जान करके सूक्त की महिमा को आप जान सकेंगे। इस मंत्र का प्रथम पाठ इस प्रकार है। ओम अच्छा वद तव संगीर्भिराभिस्तु हि पर्जन्यन्नमसा विवास। कनिक्रदद्वृषभो जीरदानु रेता दधात्योषधीषु गर्भम। यह मूल मंत्र है। इसका पदपाठ इस प्रकार है। अच्छा वद तवसम गीर्भिः अभिः स्तुहि पर्जन्यम नमसा आ विवास कनिक्रदत वृषभः जीरदानुः रेतः दधाति ओषधीषु गर्भम। यह पदपाठ हुआ। इस मंत्र में विचार किया गया है। मंत्र में स्तुति करने वाले यजमान के प्रति कहा गया, हे स्तोतः, हे स्तुति करने वाले और हे स्तुति प्राप्त करने वाले, हे स्तुत्य देवता, आभि स्तुति भी बलशालिनः प्रार्थनाम कुरु। इन स्तुतियों के द्वारा आप अत्यंत शक्ति संपन्न प्रार्थनाओं को करें। हे यजमान, इन स्तुतियों से आप पर्जन्य देवता के लिए उन्नत प्रार्थना करें। हविषा स्तुतिम कुरु तथा सर्वथा सेवां कुरु। आप हवि प्रदान रूपी कर्म के द्वारा पर्जन्य देवता की स्तुति करें और विविध प्रकार से, सभी प्रकार से पर्जन्य की सेवा करें।
शीघ्रं यच्छत्सु वर्षणकारकेषु गर्जनकारकेषु गर्जनं कुर्वत्सु ओषधीषु यः गर्भस्वरूपं जलं धारयति तं स्तुहि। जो यजमानों को अत्यंत शीघ्र फल प्रदान करने वाले हैं और जो वर्षा कारकों में विद्यमान हैं, जो गर्जन कारकों में विद्यमान हैं और जो स्वयं गर्जन करने वाले हैं, वे औषधियों को जो औषधियों में गर्भस्वरूप में जो जल धारण कराते हैं, औषधि कहते हैं वृक्ष वनस्पतियों को, तो वृक्ष वनस्पतियों के गर्भस्वरूप में, गर्भ अवस्था में जो जल रूपी तत्व को धारण कराने में समर्थ हैं, ऐसे पर्जन्य देव की स्तुति आप सभी यजमान भक्तिभाव से करें, विविध प्रकार से हविष इत्यादि, हविः इत्यादि प्रदान कर उनकी स्तुति करें। ऐसी चर्चा इस मंत्र में आती है। अग्रिम मंत्र है, विवृक्षान हन्त्युत हन्ति रक्षसो विश्वं विभाय भुवनं महावधात्। उता नागा ईशते वृष्ण्यावतो यत्पर्जन्यस्तनयन् हन्ति दुष्कृतः। यह मूल मंत्र हुआ। इसका पदपाठ है, विवृक्षान हन्ति उत हन्ति रक्षसः विश्वं विभाय भुवनं महावधात् उत अनागाः ईशते वृष्ण्यावतः यत् पर्जन्याः स्तनयन् दहन्ति दुष्कृतः। यह पदपाठ है। इस मंत्र का सरलार्थ इस प्रकार है। मंत्र में कहा गया, पर्जन्य देवः वृक्षान नाशयति किंच राक्षसान नाशयति। पर्जन्य देव स्वयं ही वृक्षों का भी नाश करते हैं और राक्षसों का भी नाश करते हैं। वृक्षों का नाश ऐसे करते हैं जब वह वृक्ष, जब वह अपनी जल शक्ति को, जो कि उन्होंने वृक्षों के अंतः में गर्भ के रूप में धारण कराया था, वह जल शक्ति जब वह शुष्क करते हैं तो वृक्ष विनष्ट हो जाते। इस प्रकार वृक्षों के भी नाश करते हैं और राक्षसादियों के द्वारा राक्षसादियों को भी विनष्ट करते हैं। शक्तिशालिनः आयुधयुक्तात् पर्जन्यात् संपूर्ण लोकः बिभेति। अत्यंत शक्ति संपन्न विविध प्रकार के अस्त्रों को धारण करने वाले पर्जन्य देव से संपूर्ण लोक भय प्राप्त करता, डरता है। यदा गर्जनम कुर्वन् पर्जन्यः असुरान ताड़यति तदा पापकर्म ये न कुर्वन्ति ते जनाः शक्तिशालिनः पर्जन्यात् दूरम अपसरति। जब वह पर्जन्य गर्जन करते हुए असुरों को प्रहार करते हैं, असुरों को मारते हैं, उस समय जो पाप नहीं करते ऐसे लोग भी शक्तिशाली पर्जन्य से दूर रहते हैं, डर से दूर रहते हैं। पर्जन्य भगवान से, पर्जन्य देव से भय करते हुए वह दूर होते हैं। अग्रिम मंत्र है, रथीव कषयाश्वाम अभिक्षिपन्नादिर्धृतान् कृणुते वश्माः।
दुष्यत्सिंहस्य स्तनथा उदीरत यत् पर्जन्यः कृणुते वर्ष्यन्नभः। यह मंत्र है। मैं पुनर् एक बार इस मंत्र का पाठ करता हूँ। रथीव कषयां श्वाम अभिक्षिपन्नादिर्वृत्रान् कृणुते दुष्यन् अहः। दुरात् सिंहस्य स्तनथा उदीरते यत् पर्जन्यः कृणुते वश्य नभः। यह मूल मंत्र हुआ, इसका पदपाठ इस प्रकार है। रथी इव कषया अश्वान अभिक्षिपन् आविहि द्रुतान कृणुते वर्ष्यान। अहम दूरात् सिंहस्य स्तनथाः उत ईरते यत पर्जन्यः कृणुते वर्ष्यम नभः। यह पदपाठ हुआ। इस मंत्र का सरलार्थ इस प्रकार है। अश्वम प्रेरणं कुर्वन् रथस्वामी इव पर्जन्यदेवः वर्षाद संबंधित रतान प्रकटयति, वर्षा संबंधी दूतान प्रकटयति। जिस प्रकार रथ का स्वामी अपने घोड़ों को प्रेरणा देते हुए घोड़ों को आगे बढ़ाने की ओर कहता, आगे बढ़ने की ओर कहता है, घोड़ों को आगे चलने की प्रेरणा देता है, उसी प्रकार पर्जन्य देव भी वर्षा से संबंधित दूतों को प्रकट करते हैं और दूतों को वर्षा प्रदान करने रूपी आज्ञा देते हैं। यदा पर्जन्यदेवः आकाशात् वर्षणं करोति तदा दूरात् गर्जनध्वनिः श्रूयते। जब स्वयं पर्जन्यदेव आकाश से भूलोक में वर्षा कराते हैं तो दूर से भी उनकी गर्जना ध्वनि सुनाई स्पष्ट रूप से देती है। ऐसी चर्चा इस मंत्र में प्राप्त होता। अग्रिम मंत्र है, प्रवातावान्ति पतयन्ति विद्युत उद्धोषधीर्जिहते पिन्वते स्वः। इरा विश्वस्मै भुवनाय जायते यत्पर्जन्यः पृथिवीं रेतसावते। यह मंत्र है। मैं पुनर् एक बार इस मंत्र का पाठ करता हूँ। प्रवातावन्ति पतयन्ति विद्युत उद्धोषधीर्जिहते पिन्वते स्वः। इरा विश्वस्मै भुवनाय जायते यत्पर्जन्यः पृथिवीं रेतसावती। यह मूल मंत्र है। इसका पदपाठ इस प्रकार है। प्रवाताः वान्ति पतयन्ति विद्युताः उत ओषधीः जिहते पिन्वते स्वरिति स्वः। इरा विश्वस्मै भुवनाय जायते यत पर्जन्यः पृथिवीं रेतसा अवती।
यह मूल मंत्र है। इसका पदपाठ इस प्रकार संपन्न हुआ। अब हम इस मंत्र के सरलार्थ पर विचार करते हैं। मंत्र में प्रोक्त है, यदा पर्जन्य देवः पृथिवीं जलेन सिंचति तदा वायुः शीघ्रं प्रवहति, विद्युत पतति, ओषधयः जायन्ते, आकाशं पिन्वते, संपूर्ण लोकस्य कृते पृथिवी भोजनदाने समर्था भवति। जब पर्जन्यदेव पृथ्वी में जल का सिंचन करते हैं, तब वायु अत्यंत तीव्र गति से प्रवाहित होती और बिजली भी गिरते हैं, विद्युत का पतन होता और वर्षा के द्वारा पृथ्वी में विभिन्न वृक्ष वनस्पतियों का उद्गम होता है, आकाश भी कंपायमान होता, संपूर्ण लोक के लिए पृथ्वी वर्षा के द्वारा भोजन इत्यादि प्रदान करने में समर्थित होती है, ऐसी चर्चा इस मंत्र में किया गया है। अग्रिम मंत्र है, यस्य व्रते पृथिवी नन्नमीति यस्य व्रते शकवज्जर्भुरीति यस्य व्रत ओषधीर्विश्वरूपाः स नः पर्जन्य महिशर्म यच्छ। यह मंत्र मैं पुनर् एक बार पढ़ता हूँ। यस्य व्रते पृथिवी नन्नमीति यस्य व्रते शफवज्जर्भुरीति यस्य व्रत ओषधीर्विश्वरूपाः स नः पर्जन्य महिशर्म यच्छत। ऐसा मूल मंत्र है। इसका पदपाठ इस प्रकार किया जाता है। यस्य व्रते पृथिवी नन्नमीति यस्य व्रते शफवत जर्भुरीति यस्य व्रते ओषधीः विश्वरूपाः सः नः पर्जन्यः महि शर्म यच्छ। ऐसा पदपाठ हुआ। इस मंत्र का सरलार्थ विचार करते हैं। यस्य आज्ञया पृथिवी नमति, जिसकी आज्ञा से पृथ्वी झुकती है, पृथ्वी नमन करती है, और जिसकी आज्ञा से क्षुरधारिणः पशवः विचरन्ति, अत्यंत विषाण रूपी खुर धारण करने वाले पशु भी जिसकी आज्ञा से विचरण करते हैं। यस्य आज्ञया ओषधयः विविध रूपाः भवन्ति, जिसकी आज्ञा से वृक्ष वनस्पतियां अनेक रूपों में परिणत होती हैं। हे पर्जन्य देव, त्वम अस्माकं कृते महत् सुखं प्रयच्छतु। ऐसे हे पर्जन्य देव, आप हमारे लिए अनेक सुखों का प्रदान करें, अनेक कल्याण प्रदान करें, आप हमारी मनोभीषित कामनाओं की प्रतिपूर्ति करें। इस प्रकार इस मंत्र में विचार किया गया है। इस पाठ के लिए इतना। पुनः धन्यवाद।